सत्य परेशान हो सकता है, लेकिन पराजित नहीं। इस बात की मिसाल कायम कर दी है युवा मंच ने। युवा मंच के पदाधिकारियों का स्वागत किया गया रिहा होने के बाद, यानी रिहा हो चुके हैं, लेकिन इनके हौसलों की दाद देना चाहेंगे, वाकई काबिल तारीफ़ है, क्योंकि अभी इनके हौसले उतने ही बुलंद हैं, डरे नहीं हैं और ना ही डरना चाहिए। डरने वाली बात भी क्या है, आखिर अपने अधिकारों की मांग करना कोई गुनाह नहीं है। किसी जब कोई गुनाह किया ही नहीं तो फिर डर कैसा। अपने अधिकारों की मांग कर सकते हैं हम लोग, बस रास्ता सही हो। और यहाँ रास्ता रास्ता भी सही था, कोई हिंसा नहीं हुई थी, बेवजह बेगुनाह छात्रों को अंदर डाला गया। तो अब अब ये लोग रिहा हो चुके हैं और इनका इनकी तरफ से बयान आया है कि हमारा जो है आंदोलन लगातार चलेगा, जारी रहेगा, हमारी जंग जो छिड़ी है वो जारी रहने वाली है। यानी कि अधिकारों की जो हमारी मांग है, रोज़गार दो, जॉब दो, ये जो मांग है वो अभी हमारी जारी रहेगी। जितने भी खाली पद हैं, लाखों खाली पद हैं, उनको जल्द से जल्द भरे सरकार, उसकी जल्द से जल्द जो है जो है भर कर नौकरी दे, रोज़गार दे सरकार। तो इस तरीके की इनकी मांगे हैं और जो है किसी तरीके का कोई बहानेबाजी अब नहीं चलने वाली सरकार की, और जो है इनके हौसले उतने ही बुलंद हैं। बस यही बताना था आपको कि देखिए किस तरीके से इन्होंने एक मिसाल कायम कर दी है और जो है हम सरकार के जो इस तरीके के फ़ैसलों का विरोध करते हैं, क्योंकि देखिए किसी तरीके इस तरीके से अपने रोज़गारों रोज़गार के जो अधिकारों की मांग करना बिल्कुल कहीं से भी गलत नहीं है। जो हम जब आप इस देश के कर्ता धर्ता हैं तो हम अपने अधिकारों की मांग भी आपसे ही रखेंगे। और इस तरीके से आवाज़ को दबाने का काम जो सरकार कर रही है, या मतलब इस तरीके से जो उसके अधिकारी जो जिस तरीके से आंदोलन को कुचल देते हैं, तो ये गलत है, इसका विरोध किया जाएगा और इस तरीके की तानाशाही नहीं चलेगी, सरकार की मनमानी नहीं चलेगी। सब पूरा देश एकजुट हो चुका है, सब आपके साथ हैं, हम भी आपके साथ हैं। बस इस वीडियो में इतना ही। Thank you, bye bye.